हेलो फ्रेंड्स, मनपसंद खाना में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बैंगन Bhaja. तो चलिए फ्रेंड्स, आज की रेसिपी को शुरू करते हैं। बैंगन Bhaja बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक गोल बैंगन लिया है। इसके सर्कल शेप में हम टुकड़े काट लेंगे। देखिए, आधा आधा इंच के हमने टुकड़े काट कर तैयार करने हैं। सारे बैंगन को मैंने काट कर तैयार कर लिया है। अब इसके लिए एक टेस्टी सा मसाला बनाते हैं। मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो chammach besan लिया है, वन फोर chammach haldi, आधा chammach jeera powder, एक chammach dhaniya powder, आधा chammach garam masala, एक chammach नमक, एक chammach kashmiri lal mirch। थोड़ी सी मैंने ajwain ली है, इसको हाथों से मसल कर डाल देंगे। एक chammach अदरक लहसुन का पेस्ट, तीन हरी मिर्च और दो कली लहसुन की और छोटा सा अदरक का टुकड़ा मैंने मिक्सी में डालकर पीस लिया था। आधा chammach अमचूर। सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बैंगन का एक पीस लेंगे, besan में अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। इसी तरह से सारे बैंगन को हम besan में अच्छी तरह से कोट करके तैयार कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, सारे बैंगन को मैंने besan में कोट करके तैयार कर लिया। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने पैन में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल को पैन में चारों तरफ फैला देंगे और गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया। अब इसमें बैंगन के पीस को हम सेट कर देंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। एक तरफ से बैंगन को सिकने देते हैं। बैंगन एक तरफ से सिक गए हैं, अब इसे पलट देंगे। सारे बैंगन को मैंने पलट दिया है। दूसरी तरफ से भी हम अच्छे फ्राई होने तक पकाएंगे। बैंगन दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। प्लेट में निकाल लेते हैं। बचे हुए बैंगन के पीस को भी हम पैन में सेट कर देंगे और दोनों तरफ से फ्राई होने तक सेकेंगे। पलट देते हैं बैंगन को, दूसरी तरफ से भी फ्राई होने देंगे। बैंगन दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। इन्हें भी पैन से बाहर निकाल लेंगे।
सारे बैंगन को मैंने फ्राई कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे बैंगन Bhaja बनकर तैयार हुए हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और टेस्टी बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा चाट मसाला छिड़क दिया है ताकि ये खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.